नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel study job and analysis में। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि gas cutting nozzle क्या होता है, उसके कितने टाइप्स होते हैं और किस साइज़ के नोजल का उपयोग मेटल के थिकनेस के अकॉर्डिंग कितना ऑक्सीजन प्रेशर या गैस का प्रेशर रखते हैं। यदि आप mechanical नॉलेज में इंटरेस्ट रखते हैं तो ये जानकारी बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो पूरा अंत तक देखें, बहुत ही अच्छे से एक एक चीज़ को क्लियर करते चलेंगे। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। ऑक्सीजन एसिटिलीन या ऑक्सीजन एलपीजी कटिंग प्रोसेस बहुत ही कॉमन मेथड है किसी भी माइल्ड स्टील या फेरस मेटल के कटिंग के लिए। इस प्रोसेस का उपयोग करके नॉन फेरस मेटल या उसके एलॉय को नहीं काटा जा सकता है। यदि हम gascutting के सिद्धांत की बात करें कि यह किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, तो उसका उत्तर होगा कि जब किसी फेरस मेटल को रेड हॉट होने तक की स्थिति तक में उसको गर्म किया जाता है और उसके बाद प्योर ऑक्सीजन के कांटेक्ट में लाया जाता है तो मेटल और ऑक्सीजन के बीच केमिकल रिएक्शन होता है। इसी ऑक्सीडेशन रिएक्शन के कारण बड़ी मात्रा में हीट क्रिएट होता है और वहां पर मेटल के कटने की क्रिया होने लगती है। इस केमिकल रिएक्शन में लोहा आयरन ऑक्साइड में बदल जाता है, जिसे ऑक्सीकरण या ऑक्सीडेशन बोलते हैं। इस ऑक्सीडेशन के कॉन्टिन्यूस प्रोसेस से मेटल को बहुत तेजी से काटा जा सकता है। कटने के बाद आयरन का गिरता हुआ टुकड़ा आयरन ऑक्साइड होता है। आयरन ऑक्साइड का वजन बेस मेटल की तुलना में कम होता है। यह पिघले हुए अवस्था में रहता है, इसे स्लैग कहा जाता है। कटिंग टॉर्च से आने वाले ऑक्सीजन के प्रेशर से पिघले हुए स्लैग को बेस मेटल से दूर उड़ा देते हैं और इन दोनों के बीच जो गैप बनता है उस गैप को कैर्फ कहा जाता है। इस gascutting में कटिंग नोजल इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट होता है। Gas cutting nozzle metallic equipment होता है। ये तीन मेन टाइप के होते हैं, जिसमें कि A type, B type और तीसरा है PNM type. इसमें टाइप ए और type B nozzle two seat nozzle है, जबकि PNM three seat nozzle है, जो कि बैक फायर और फ्लैश बैक को रोकता है। ये तीनों टाइप के नोजल में एलपीजी गैस का यूज़ करते हैं। यहाँ इस चीज़ को नोट करेंगे कि ये तीनों टाइप जो हैं, A type, B type और PNM type, इसमें जो हम गैस यूज करेंगे वो एलपीजी, ऑक्सीजन के साथ एलपीजी गैस यूज करते हैं। इसके अलावा PNM का उपयोग हम एसिटिलीन गैस के साथ भी कर सकते हैं, जिसे ANM कहेंगे। यहाँ पर PNM और ANM का फुल फॉर्म कुछ इस प्रकार है।
PNM यानी कि प्रोपेन नोजल मिक्स। प्रोपेन इसलिए क्योंकि एलपीजी में प्रोपेन और ब्यूटेन का मिक्सचर होता है, तो प्रोपेन होने की वजह से उस गैस में प्रोपेन नोजल मिक्स और ANM यानी एसिटिलीन नोजल मिक्स। इसका PNM और ANM का फुल फॉर्म है।
ये दोनों नोजल के टाइप हैं। इसके बाद इस वीडियो का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, किस साइज के मेटल के लिए कौन सा नोजल किस साइज का नोजल यूज़ करेंगे। तो इस चार्ट को देखकर हम लोग समझते हैं। यदि प्लेट की थिकनेस 3 से 6 mm है तो उसके लिए nozzle size one by thirty two inch का यूज़ करेंगे, जिसमें कि एसिटिलीन प्रेशर 0.2 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर। और अगर एलपीजी गैस यूज़ कर रहे हैं तो उसका भी यहाँ एलपीजी और एसिटिलीन दोनों गैस का प्रेशर सेम ही रहेगा लगभग लगभग, और ऑक्सीजन का जो प्रेशर है वो 1.5 kg पर सेंटीमीटर स्क्वायर रहेगा।
अगर हमारा प्लेट का थिकनेस 6 से 20 एम mm है तो उसमें जो नोज़ल साइज होगा वो three by sixty four inches रहेगा और उसमें एसिटिलीन या एलपीजी गैस का प्रेशर भी 0.2 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर और ऑक्सीजन प्रेशर 2 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर रहेगा। उसी तरह से इस चार्ट में अगर हमारा प्लेट का थिकनेस 20 से 75 एम mm के अप्रॉक्स में है तो इसमें जो नोज़ल साइज है वो वन बाई सिक्सटीन यानी एक बाई सोलह इंच का लगेगा और एसिटिलीन या प्रोपेन का जो अपना एलपीजी का प्रेशर रहेगा वो 0.25 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर और ऑक्सीजन प्रेशर 3 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर रहेगा। यदि प्लेट की थिकनेस 75 से 125 एम mm की है तो हमारा नोजल साइज पाँच बाई चौंसठ इंच रहेगा, जिसमें कि एसिटिलीन या एलपीजी गैस प्रेशर 0.3 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर और ऑक्सीजन गैस का प्रेशर भी 3 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर रहेगा। यदि प्लेट की थिकनेस 175 से 225 एम mm है तो उसमें nozzle size seven by sixty four inches में रहेगा और एलपीजी एसिटिलीन का प्रेशर 0.35 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर और ऑक्सीजन का प्रेशर 4 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर रहेगा। उसी तरह से यदि प्लेट की थिकनेस 225 से 300 एम mm के बीच है तो nozzle size one by eight inches और एसिटिलीन या एलपीजी गैस का प्रेशर 0.4 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर और ऑक्सीजन का प्रेशर 4.5 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर रहेगा। ये सभी वैल्यू केवल गाइडलाइन के लिए एक स्टैंडर्ड है। वास्तविक मान नोजल के कंडीशन, एक्चुअल कटिंग स्पीड के आधार पर थोड़े बहुत कम या ज़्यादा हो सकते हैं। एक बात ध्यान दें कि आप ऑक्सीजन और एसिटिलीन से कटिंग करते हैं तो ANM टाइप के ही नोजल का यूज़ करें और ऑक्सीजन और एलपीजी गैस का यूज़ कर रहे हैं तो PNM टाइप के नोजल का उपयोग करें। तो उम्मीद है दोस्तों आपको gas cutting, cutting torch nozzle के बारे में ये जानकारी अच्छे से समझ आ गई होगी। ऐसे ही कंप्लीट डिटेल्स के साथ और भी वीडियोस की अपडेट पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और उन दोस्तों के साथ शेयर करें जिन्हें इनकी ज़रूरत है। धन्यवाद।